Good morning all of you. Welcome to online class provided by MDN Public School. So students, last time हमने किया था वेज ऑफ डिस्पर्सल, यानी जो बीजों का बिखराव है वो कितने तरीक़ों से होता है। तो आपको मैंने कुछ पॉइंट्स क्लियर किए थे। Dispersal by seed dispersal by animals, seed dispersal by wind, seed dispersal by water and seed dispersal by explosion. तो देखिए बेटे, मैंने आपको टू पॉइंट्स तो क्लियर कर दिए थे। अब हमारा जो थर्ड पॉइंट है सीड डिस्पर्सल बाय वाटर। बीजों का बिखराव क्या है, पानी के थ्रू भी हो सकता है। देखिए जैसे आपको यहाँ पे एग्जाम्पल दिया हुआ है किसका, कोकोनट का, यानी नारियल का। Many plants such as coconut, lotus etcetera disperse their seed through water. बहुत सारे ऐसे प्लांट्स हैं जो अपने बीज क्या है वाटर के थ्रू क्या है बिखेरते हैं इधर उधर। Seeds of such plants are spongy और have fibrous covering which help them to float on water. Spongy, spongy क्या होता है, बिल्कुल सॉफ्ट होता है। तो क्या होते हैं, जो कुछ बीज होते हैं वो क्या होते हैं, बिल्कुल स्पॉन्जी होते हैं, ठीक है। और स्पॉन्जी होने के कारण वो इजीली क्या करते हैं, पानी के ऊपर तैर सकते हैं। For example coconut has fibrous covering while seed has lotus has spongy. जो कोकोनट की कवरिंग है, कोकोनट जो ये कवर है यानी नारियल आपने देखा होगा, इसकी कैसी कवरिंग है, फाइब्रस। और जो आपको मैंने बताया जो लोटस है उसकी कवरिंग कैसी है, स्पॉन्जी, जिस कारण क्या होता है वो उसके जो सीड होते हैं पानी में तैर जाते हैं और इस तरह क्या होता है, सीड डिस्पर्सल बाय वाटर। आगे देखिए क्या है, सीड डिस्पर्सल बाय एक्सप्लोजन, फूटना। एक्सप्लोजन क्या होता है, फूटना। देखिए बीजों का बिखराव अब हमें ये बताना है कि फूटने के द्वारा कैसे होता है। आपको यहाँ पे दिया गया है मटर। देखिए मटर का ये आपको यहाँ प्लांट दिखाया गया है, पी प्लांट दिखाया गया है। क्या है ये, क्या है, मटर है जो पूरा तैयार हो चुका है, ठीक है। अब वो क्या है, फट गया। ये जो क्या है इधर उधर बिखर जाएंगे, तो ये क्या होगा, फूटने से क्या होता है, सीड डिस्पर्सल बाय एक्सप्लोजन, यानी वो इधर उधर बिखर जाएंगे और जिसके कारण ये क्या पॉइंट क्लियर हो रहा है कि सीड डिस्पर्सल बाय एक्सप्लोजन। आगे अब आपके पास नेक्स्ट टॉपिक है, आपको ये क्वेश्चंस दिए गए हैं, concept check, give short answers. इन क्वेश्चंस को पढ़कर इनके क्वेश्चन अपनी रफ नोटबुक पर लिखने की कोशिश करना कि आप कितना समझ पाए हो। नाउ ये तो आपको बताए थे हमने क्या थे वेज ऑफ सीड डिस्पर्सल, ठीक है। अब क्या है आगे, other ways of growing plants, पौधों के बढ़ने के जो अन्य रास्ते हैं वो क्या है। देखिए, plants can also be grown without seed. जो पौधे हैं वो कैसे भी बड़े हो सकते हैं, बिना बीजों के भी बड़े हो सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि सभी पौधे कैसे ग्रो करेंगे, बीजों के थ्रू करेंगे। They can grow from their body parts. वो अपने बॉडी पार्ट्स, जो जैसे हमारी बॉडी के पार्ट्स होते हैं, प्लांट्स के भी अपनी बॉडी के पार्ट्स होते हैं, वो उसके थ्रू भी क्या कर सकते हैं, अपनी ग्रोथ कर सकते हैं। Growing plants from their body parts such as root, stem और leaf is called vegetative propagation. जो अपनी बॉडी पार्ट के थ्रू, जैसे स्टेम हो गया, रूट हो गया, लीव्स हो गया, इसे क्या कहते हैं हम, वेजिटेटिव प्रोपगेशन, यानी हिंदी में इसे कहते हैं वर्धी जनन, यानी वो अपने ही बॉडी पार्ट से ग्रोथ करते हैं। तो देखिए फर्स्ट पॉइंट क्या है हमारा, फ्रॉम रूट्स। आपको पता है रूट्स क्या होता है, जड़। जड़ के थ्रू भी क्या होता है, कुछ पौधे जड़ों के थ्रू बढ़ते हैं, कुछ क्या होते हैं रू, कुछ होते हैं स्टेम के थ्रू बढ़ते हैं, कुछ लीव्स के थ्रू बढ़ते हैं। तो देखिए roots of some plants like carrot, beet and sweet potato can grow into new plants. Carrot आपको पता है गाजर, बीट होती है चुकंदर, वो, अ, चुकंदर आपने खाई भी होगी, सैलेड में यूज़ करते हैं उसे। एंड स्वीट पोटैटो और शकरकंदी होती है जो, वो क्या होती है, किसके थ्रू बढ़ती है, रूट, जड़ के through. One can grow, one can grow carrot from their tops. क्या होती है, कुछ उनमें से क्या होती है, टॉप के थ्रू बढ़ती है, जो उनका सबसे ऊपरली, ऊपरा, ऊपर वाला हिस्सा होता है उसके थ्रू बढ़ती है। फ्रॉम स्टेम, तो देखिए नेक्स्ट पॉइंट क्या है, फ्रॉम स्टेम, तने के थ्रू। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल आपको यहाँ पे दिया गया है रोज़। रोज़, मनी प्लांट कुछ ऐसे पौधे हैं जो इजीली घर पर मिल जाते हैं, ठीक है। आगे आपको शुगर कैन का एग्जाम्पल भी दिया गया है। बेटे अगर आप रोज़ को जैसे ये बहुत सारे इसके पार्ट्स दिखाए गए हैं, ठीक है। अगर मान लीजिए आप इसे कट करके कहीं ग्रो कर देते हो, इसे आपको लगाना है कि किसी के घर पौधा लगा हुआ है और आपको भी अपने घर क्या करना है, गुलाब के फूल अच्छे लगते हैं आपको भी लगाने हैं, तो आप उनसे ये कहते हो कलम दे दो हमें भी, गुलाब की कलम दे दो। ये क्या होती है कलम, इसको वो आपको दे देंगे, आप इसे क्या करोगे अपने घर में लगा दोगे, तो ये उससे भी क्या होगा, इस प्लांट की क्या हो जाएगी, ग्रोथ हो जाएगी। ऐसे ही money plant, money plant, money plant का अगर एक लीफ भी आपको दे दिया और आपने उससे क्या कर दिया, प्लांट कर दिया, तो वो भी क्या होगा, ग्रोथ कर जाएगा। हाँ, कंडीशन ये है कि उन्हें उनकी रिक्वायर्ड चीज़ें, एयर, वाटर, सनलाइट, ये सभी क्या है, प्रॉपर मात्रा में मिलती रहनी चाहिए। फिर है फ्रॉम अंडरग्राउंड स्टेम। अंडरग्राउंड देखिए क्या होता है, भूमिगत, जो बिल्कुल ज़मीन के अंदर होती है, from underground ground stem, stem आपको पता है तना, भूमिगत तने के through. Some plants can be grown from their underground stem. For example, इसका एग्जाम्पल क्या दे रखा है उन्होंने, उदाहरण क्या दे रखा है, पोटैटो, आलू। An underground stem has buds called eyes which gives rise to new plants. Buds क्या होती है, कलियां। ये देखिए, ये आपको यहाँ पे पोटैटो की पिक्चर दी गई है, देखिए ध्यान से। बर्ड, बर्ड यानी ये कलियां निकल रही है, ठीक है। और ये जो पार्ट है हमारे पोटैटो में होते हैं थोड़े थोड़े ये निशान, देखिए ध्यान से, इसे क्या कहते हैं, eye. Potato and underground stem has buds called eyes. जो बर्ड्स होती है उसे क्या कहते हैं, आईज कहते हैं। Give rise to new plants, और इसी के थ्रू क्या होता है, नए पौधे को जन्म मिलता है। सिमिलरली, इसी तरह, सिमिलरली का मीन्स होता है इसी तरह, ginger grows from underground stem. Ginger, ginger होता है अदरक, जिंजर भी कैसे ग्रोथ करता है, अंडरग्राउंड स्टेम, भूमिगत तने के थ्रू करता है वो ग्रोथ अपनी। आगे देखिए, फ्रॉम लीव्स, कुछ पौधे पत्तों के थ्रू करते हैं। Some leaves like bryophyllum grows new plants on their edges. देखिए बेटी, देखिए बच्चे, ये क्या है यहाँ पे, ब्रायोफिलम, ब्रायोफिलम लीव्स दिखाए गए हैं। आपने शायद कुछ बच्चों ने देख रखा हो ये पौधा। देखिए इसके एजिस, ये किनारे हैं ना इसके, क्या होते हैं, ये अपने एजिस के थ्रू ग्रोथ करता है, ठीक है। ये इसके पत्ते हैं, इन किनारों के थ्रू ये क्या करेगा, ग्रोथ करेगा। आगे है, the buds on the edge of bryophyllum leaf leaf grow into new plants on getting proper warmth and moisture. अगर इसे सही मात्रा में गर्मी मिलती रहे, नमी मिलती रहे, तो क्या होगा, इस पौधे की क्या होती रहेगी, सही ग्रोथ होती रहेगी। आगे है फ्रॉम स्पोर्स। स्पोर्स यानी क्या, स्पोर्स का मीनिंग क्या होता है, बीजाणु। स्पोर्स होते हैं बीजाणु। Some plants such as fern, some plants such as fern and fungi do not have flowers. They produce their spores, each of which grows into a new plant. कुछ पौधे होते हैं वो किसके थ्रू बढ़ते हैं, बीजाणु के थ्रू। जैसे आपको यहाँ पे एग्जाम्पल दिया गया है फंगी का और फर्न का। फंगी, फंगी क्या होते हैं, कवक। क्या बोलते हैं फंगी को, कवक। और ये क्या है, फर्न। ये क्या होता है बेटे, फर्न होता है, ये एक ऐसा पौधा है जो सिर्फ इसमें कोई फ्लावर नहीं होता, पत्ते ही क्या करते रहते हैं, ग्रोथ करते रहते हैं। सो, आज मैंने आपको क्या करवाया है, आपके टू पॉइंट्स तो पहले वाले क्लियर करवाए हैं, ways of dispersal of seed, और आज करवाया मैंने आपको other ways of growing plants. So students, आप इसे ध्यान से कीजिएगा। Thank you and have a nice day.